तो जो शराब पिलाने वाले लोग हैं
हम्म।
उनसे वसूल कर कर उन मृतक परिवार को देने का प्रावधान बनाया गया है। उप मुख्यमंत्री ने ये घोषणा किया था कि हमारी सरकार बनेगी तो हम दस लाख देंगे, और आज भी वो वादा पर कायम है और दे रहे हैं रोज।
हम्म।
घोषणा घोषणा नहीं है।
और दस लाख का क्या होगा? नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। शराबबंदी को लेकर bihar में एक बार फिर से हाय तौबा मचा हुआ है। इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए हैं राजद के मुख्य प्रवक्ता bhai virendra। Bhai virendra जी, जिस तरह से bjp लगातार मुआवजे की बात कर रहा है, सदन से लेकर सड़क तक बातें उठाई जा रही है, आखिरकार आप लोग क्यों नहीं बात को मान रहे हैं, कारण क्या है?
नहीं, मानना न मानने की बात नहीं है। सरकार ने कानून बनाई थी शराबबंदी का, तो ये लोग, ये bjp वाले जो दंगाई पार्टी हैं, ये मानव श्रृंखला चढ़ भरकर भाग लिया था लोग, मानव श्रृंखला बढ़ा था। और विधानसभा में ये लोग, चाहे वो विधान परिषद के सदस्य हों, विधानसभा के सदस्य हों, चढ़ भर के ही लोग शपथ लिया था कि ना पिएंगे ना लोगों को ये मना करेंगे कि नहीं पीना है।
हम्म, हम्म,
तो ठीक है, शराब, जहरीली शराब आई तो फिर जहरीली शराब आई कहाँ से?
हम्म,
वो उत्तर प्रदेश से बारात आई थी और उत्तर प्रदेश से ही टैंकर में भरकर, ये गलत, ये, ये सही बात है कि बॉर्डर पर कहीं चेक चाक नहीं हो सका, हो सकता कहीं और से आया हो।
हम्म,
कुशीनगर से, कुशीनगर से बारात आई थी, याद पड़ा है, कुशीनगर उत्तर प्रदेश में है।
हम्म।
और उसी में शराब पीने वाले जहां बारात आई थी वहां के भी लोगों घटना घटी और कुशीनगर के लोग भी उस शराब की मौत की घाट उतरे हैं।
तो ये लेकर आया कौन था?
ये bjp के लोग बदनाम करने के लिए bihar को, और ये चाहता है न देश में बेरोजगारी की चर्चा हो, न ये चाहते हैं कि महंगाई पर चर्चा हो, सिर्फ और सिर्फ ये सांप्रदायिक दंगा फैलाने की चर्चा करते हैं और एक संप्रदाय के खिलाफ में विष वमन करने का काम करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो सरकार ने कानून बनाई थी तो धारा बयालीस, धारा बयालीस है, उसमें पारा बयालीस है, जिसमें प्रावधान है कि जो शराब पी कर मरे हैं उनकी कैसे मदद होगी।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो जो शराब पिलाने वाले लोग हैं
हम्म, हम्म,
उनसे वसूल कर कर उन मृतक परिवार को देने का प्रावधान बनाया गया है।
हम्म,
तो सरकार लगी है, कई लोग पकड़े भी गए हैं शराब माफिया, तो सरकार उसको देख रही है।
हम्म, हम्म।
ये लोग तो हाय तबाह मचा रहे हैं, इनके पास तो कोई एजेंडा नहीं है।
लेकिन
प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार आई है, चौदह में घोषणा किया था कि हर दो सा, एक साल में दो करोड़ बेरोजगारों को हम रोजगार देंगे, एक भी रोजगार नहीं दिया।
आप लोग भी तो वादा किए थे ना, आप लोग भी कहे कि 20 लाख देंगे तो 20
तो हमारा तो रोज, अरे भाई हमारा दस लाख का वादा हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री ने ये घोषणा किया था कि हमारी सरकार बनेगी तो हम दस लाख देंगे, और आज भी वो वादा पर कायम है और दे रहे हैं।
हम्म
रोज घोषणा घोषणा नहीं है, अरे रोज नियुक्ति पत्र बट रहा है, वो सब होगा।
और 10 लाख का क्या हो गया? 20 लाख हो गया ना Bhai Virendra जी?
बीस लाख नहीं और ज़्यादा हो जाएगा। तीन साल अभी बाकी है, तीन साल के अंदर में हम लोग काफ़ी हर विभाग से रिक्तियां आ रही है, हम लोग हमारी सरकार वो बांट रही है और सब रिक्तियां आप पेपर में भी देख रहे होंगे, न्यूज़पेपर में भी।
हम्म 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 पहले वाला छोड़ दीजिए ना, अब वाला का गिनती करिएगा ना।
अरे अब वाला ना, अब पहले की गिनती मैं नहीं करूंगा। जब तक हमारी सरकार बनी है तब से हम नियुक्ति पत्र जो दे रहे हैं उसी की जोड़ती कर रहे हैं।
अच्छा, एक सवाल यह भी है कि bihar के मुखिया नीतीश कुमार bihar यात्रा पर निकलने वाले हैं, इससे फायदा होता है?
देखिए, जा माननीय मुख्यमंत्री देश का पर, bihar का किसी प्रदेश का प्रमुख होता है और पहला नागरिक होता है मुख्यमंत्री।
हम्म हम्म
अगर वो bihar भ्रमण में निकलता है तो निश्चित रूप से bihar में जागरूकता फैलाने के लिए, लोगों को सावधान करने के लिए और किन किन चीज़ों से हमें बचना है और कैसे अपने जीवन को ढालना है,
हम्म हम्म हम्म
और उस दिशा में वो कार्य देखेंगे और उसी में विकास कार्यों का भी समीक्षा करते रहेंगे कि जिस ज़िले में जाएंगे उस ज़िला में कितना पैसा गया, क्या हुआ, धरातल पर उतरा नहीं उतरा, ये सब भी देखने का है।
हम्म सवाल यहाँ पे ये एक बार फिर से इसको रिपीट करेंगे, कई यात्रा नीतीश कुमार निकाल चुके हैं, उससे कुछ फायदा हुआ? इस यात्रा से भी कुछ फायदा होगा?
नहीं, सवाल है कि फ़ायदा होता ही है यात्रा से।
लेकिन rjd के कुछ नेता कह रहे हैं कि बार बार निकालने से क्या फायदा है।
यात्रा
जगदानंद सिंह भी कल उनसे पूछा गया था तो वो भी बोल रहे हैं कि क्या
देखिए, हम किसी के बयान पर टीका टिप्पणी नहीं करना चाहते हैं। मैं अपनी बयान देता हूं और अपनी बात रखता हूं, अपनी सोच बताता हूं।
बिल्कुल।
जब bihar प्रदेश का मुख्यमंत्री कहीं bihar के दौरा पर जाता है तो निश्चित रूप से उसके मन में ध्यान रहता है कि जो हमने फंडिंग किया जिस ज़िले में, वो फंडिंग सरजमीन पर उतरा या नहीं उतरा, और वहाँ की जनता को की जागरूकता भी देखने का काम करेंगे।
हम्म जी। हम्म हम्म
लोग जो आज बेरोजगारों को रोजगार जो दे रहे हैं उस पर भी सब नज़र रख रहे हैं सरकार।
हम्म हम्म
इसलिए इस पर अगर कोई बोलता है तो अपनी बात बोलता है।
एक सवाल यह भी है कि नित्यानंद राय कल कल भी उन्होंने कहा है कि 2024 में जो लोकसभा का चुनाव होना है, महागठबंधन का सुफड़ा साफ कर देंगे।
अच्छा, वो नहीं बोलेंगे तो उनका बयान छपेगा? वैसा ही बयान देते हैं वो जो छपे और खबरों में बने रहने के लिए नित्यानंद राय जी हों, मोदी जी हों, ये कुछ कुछ बोलते रहते हैं। अब सुपरा इस पर किसका साफ होगा आने वाला समय बताएगा।
यानी कि आप लोग एक मतलब कुछ हासिल नहीं होने देंगे bjp को क्या?
अब bjp की सरकार 25 में रहेगी नहीं,
और 24 में?
चाहे 24 में रहेगी ही नहीं, 24 में सॉरी 24 में चुनाव होना है लोकसभा का, इस बार मोदी की सरकार जाएगी, निश्चित रूप जाएगी।
हम्म, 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 निश्चित। लेकिन तो आप लोग किस एजेंडे को, किस रणनीति से, किस एजेंडे के तहत आप लोग काम कर रहे हैं?
पूरे पूरे देश के पूरे देश के विपक्षी एकता को एक मंच पर लाने का प्रयास जारी है और जिस दिन ये विपक्षी एकता एक हो जाएगा, मोदी जी उसी दिन कमंडल उठाएंगे और हिमालय के तराई में चले जाएंगे।
क्योंकि विपक्षी पार्टियां एकजुट नहीं हो पा रही है। हम्म, हम्म। एक सवाल यह भी है कि bihar के मुखिया नीतीश कुमार अटल बिहारी वाजपेयी की काफ़ी गुणगान किए हैं, उनके गुणों का बखान उन्होंने किया, तो फिर bjp की तरफ इतना ये क्यों?
देखिए, जो जो आदमी वो bjp, वो केवल bjp नहीं थे, देश के प्रधानमंत्री थे और प्रधानमंत्री सबका होता है।
हम्म, हम्म,
जो अच्छे काम करते हैं उनकी गुणगान पीछे में होती है,
हम्म,
मरने के बाद ही आदमी का जो कर्म है उसकी चर्चा होती है।
हम्म,
इसलिए अगर कोई चर्चा करता है, उनके साथ काम करने का मौका माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को मिला था और वो जो समझते हैं, जो बोले हैं, अच्छा ही बोले हैं।
हम्म। आप सुन रहे थे क्या कुछ कहना था bhai virendra का। इस कर बस इतना ही। बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। धन्यवाद।